चत्रा सदर थानाशित्र के चत्रा हजारी बाग मुख्य मार पर हुए दर्दनाक सड़क हाथसे में बाइक सवार युवक की जान चली गए मृतक की पहचान सिंगपूर गाउन निवासी नितेश कुमार सिंग के रूप में हुई है घटना देर रात की बताई जा रही है परिजनों के अनुसार नितेश गिधोर प्रखंड मुख्याले में संचालित सरकारी शराब दुकान में काम करता था वो रात दस बजे दुकान बंद कर अपनी मोटर साइकल से घर लोट रहा था इसी दौरां सदर थाना शत्र के खरीक गाउं के समीप बेकाबू अग्यात वहन ने उसकी बाई को अपनी चपेट में ले लिया दुरघटना में नितेश गंभी रूप से जखमी होकर सड़क किनारे गिर गया दुरघटना को अँजाम देने की बाद अग्यात वहन चालक मौके से गाड़ी लेकर फरार हो गया परिजनों को घटना की सूचना सोमवार सुबह तब मिली जब खरीक गाउं के कुछ हीवक मौर्निंग वॉक करने घर से निकले थे मौर्निंग वॉक के दौरान ही सड़क किनारे बेसूत पड़े घायल नितेश पर उनकी नजर पड़ी जिसके बाद ग्रामिडों ने मामले की सूचना सदर थाना पुलिस को दी सूचना मिलते ही सदर थाना पुलिस दलबल के साथ मौके पर पहुँची और घायल नितेश को मौके से उठा कर उपचार के लिए सदर अस्पताल पहुचाया लेकिन अस्पताल पहुचने से पहले ही नितेश की मौत हो चुकी थी कि वा एक लवता बेटा था माता पिता का सिर्थ कमातर सहरा था और एक्साजी मांद करते हैं इतना भी आर्थिक सहीं दिया जा सकता है सब्सक्राइब दुकान बंद करके अपना घर वापस आ रहा था इसी क्रफ में राष्टे पे अग्यात वहान के द्वारा उसको धका मार दिया गया जिसमें दुर्भा के वस्ति की मिर्थी हो गई इसी सम्मंद में हम लोग यहां पर आये हैं और जो भी सरकार का नियम है उसके परिवार के आश्रितों को राष्टी दिलाने का हम लोग लगे हुए है और तदकाल जो कर्मी था उसको पेपर में विल्कुल सही था और उसको प्येप को गरा सब कुछ कुला हुआ हुए तो एटेंटरन के वामले में भी उनको इसके परिवार को हजारा से मिलेगा न्यूस्विंग के लिए चत्रा से धर्मेंदर पाठक की रिपोर्ट टफकॉन XT600HCR TMT रिबा अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्राट